और आज गाइज हम डिस्कस करेंगे यूनिट वाइज क्वेश्चंस को, और यूनिट वाइज क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। यूनिट वाइज डिस्कस करने का मेरा पर्पज ये है कि ताकि आपको यूनिट के अकॉर्डिंग क्वेश्चन पता चल सके। सो ये क्लास जो है वो डेली अब 9 बजे ही होगी। मैंने इसका टाइम डिसाइड कर दिया कि 9 पी एम में, 5 पी एम थोड़ी सी मुश्किल हो रही है, तो इसलिए ये जो क्लास है वो 9 पी एम है। तो अभी मेरे चैनल पे जो लोग न्यू हैं वो लोग प्लीज़ लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और ताकि आपको ये कंटिन्यूस क्लासेस जो हैं वो मिलती रहें। और इस तरीके से हम, और अगर कोई इस क्लास के पीडीएफ को चाहता है तो उसको ज्वाइन करना पड़ेगा हमारा telegram चैनल। तो टेलीग्राम पे जाके आप GYANSTHALI पे क्लिक करेंगे तो आपको ज्वाइन हो जाएगा। सो गाइस स्टार्ट करते हैं हम क्लासेस को, और सबसे पहला जो हम आज स्टार्ट करने वाले हैं वो स्टार्ट करने वाले हैं यूनिट 3। और यूनिट 3 डील करती है एजुकेशन में, एजुकेशनल साइकोलॉजी। और एजुकेशनल साइकोलॉजी में जो पहला क्वेश्चन है, जिसको मैंने आपके साथ कल भी थोड़ा सा डिस्कस किया था, तो पहला क्वेश्चन है कि कार्ल रोजर्स ने यहाँ पर काउंसलिंग का कौन सा जो टाइप है उसको प्रपोज किया था। तो यहाँ पर, अ, कौन कौन सा जो था, Carl Rogers propose the following types of counselling. तो कार्ल रोजर्स के द्वारा यहाँ पर कौन सी टाइप की काउंसलिंग जो थी वो प्रपोज की गई थी। तो आपको जल्दी से इसका आंसर बताना है। Rehabilitation counselling, substance abuse counselling, non directive counselling, educational counselling और डायरेक्टिव काउंसलिंग। तो सी तो जरूर होगा, पर सी के साथ क्या होगा, ये सी के साथ क्या नहीं होगा, ये आपको देखना है। तो राइट आंसर क्या होगा इसका गाइस, तो कार्ल रोजर्स ने दिया था यहाँ पर सी, यानी कि डायरेक्टिव काउंसलिंग, जिसको हम गैर निर्देशात्मक काउंसलिंग भी कहते हैं। ये क्या होती है, डायरेक्टिव क्या है, नॉन डायरेक्टिव क्या है, इस पीडीएफ में आप थोड़ा सा पढ़ भी लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है कि यहाँ पर रॉबर्ट गैग्ने के अकॉर्डिंग इनमें से कौन सी कैटेगरी नहीं है। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है Paper 1 के लिए भी और Paper 2 के लिए भी। तो इसमें से कौन सा नहीं है, तो उन्होंने यहाँ पर 8 टाइप बताए हैं लर्निंग के। कितने टाइप बताए हैं, 8 टाइप बताए हैं। तो इस 8 टाइप में से कौन सा नहीं है, तो अगर आप इसका आंसर देखते हैं तो यहाँ पर जो आपका आइडियंशियल लर्निंग है वो इन्होंने नहीं दिया था, तो थर्ड जो है वो इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है असरसर और रीजनिंग का।
क्वेश्चन है गाइस, अब इस तरह के क्वेश्चंस में बहुत प्रॉब्लम है लोगों को, आप लोगों को, और अच्छी बात यह है कि मैं यहाँ पर बहुत सारे क्वेश्चन इस तरह के लेके भी आई हूँ। अब इस तरह के क्वेश्चन को हम कैसे करते हैं, पहले तो हमें क्वेश्चन को पढ़ना है और पढ़ने के बाद हमें ये देखना है कि दोनों में से कौन सा सही, दोनों में से दोनों सही हैं या दोनों सही नहीं हैं। क्वेश्चन है counselling is a face to face relationship between the guidance worker and the person who seek special guidance. तो ये बिल्कुल सही है कि मार्गदर्शन लेने वाले और देने वाले दोनों के बीच का एक संबंध है, इट्स ट्रू। दूसरा पूछा है कि काउंसलिंग में हम यहाँ पर समस्याग्रस्त जो आदमी होता है, यानी कि जिसके साथ क्या होता है, कोई प्रॉब्लम होती है, उस प्रॉब्लम को हम क्या करते हैं यहाँ पर सॉल्व करते हैं, और जो सॉल्व करता है वो व्यक्ति स्किल्ड पर्सन होता है। तो इसका आंसर क्या होगा, यस, ये दोनों ही सही हैं और यह जो है वो इसका एक्सप्लेनेशन भी है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, first is the correct answer. कल मैंने आपसे एक क्वेश्चन कुछ दिए थे घर से करने के लिए, उसमें एक क्वेश्चन था जो ये वाला क्वेश्चन था कि is the stable body of information that we know about our self and other people as thinkers. यह सूचना का वह स्तर निकाय है जिसमें हम अपने और अन्य लोगों के बारे में विचार करते हैं। तो self regulation, metacognitive knowledge, knowledge about self या सेल्फ कॉग्निशन, स्वनियमन, मेटा संज्ञानात्मक ज्ञान या स्वयं के बारे में आत्मज्ञान। तो इसमें से क्या होगा, जिसमें हम अपने बारे में भी सोचते हैं और दूसरों के बारे में भी सोचते हैं। तो इसका आंसर क्या होगा, metacognitive knowledge. Metacognitive knowledge क्या होती है, इसको बोलते हैं ज्ञान का भी ज्ञान, cognition about cognition, knowledge about knowledge, यानी कि ये थोड़ा हाई लेवल का होता है जिसमें हम क्या कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, ऐसे और कैसे बेटर कर सकते हैं, इन सारी चीजों के ऊपर चर्चा करते हैं। तो मेटाकॉग्निशन, नॉलेज ऑफ कॉग्निशन, ये जो क्वेश्चन था वो थोड़ा सा समझने वाला क्वेश्चन है, है ना, मैं इसको थोड़ा सा आपको समझाती भी हूँ। क्वेश्चन ये है, मैं समझा दे रही हूँ, हो सकता है आपको प्रॉपर दिख भी नहीं रहा होगा। Under the heuristic method, strategy of the solution of the problem stand for solution of the problem stand for identification of the difference between the current state and one that is desired in relation to the nature and solution of the problem and the action to reduce this difference for arriving the solution of the problem.
तो जब हम किसी चीज का जो समस्या का समाधान है वो अनुमान के द्वारा करते हैं तो हम उसमें क्या करते हैं कि वर्तमान स्थिति और रणनीति के बीच के अंतर को पहचानते हैं और जो समस्या है उसकी प्रकृति और समाधान के पश्चात ही हम वांछित समस्या के समाधान तक पहुँचते हैं। इस अंतर को हम क्या कहते हैं? Means end analysis, using end analysis, sub goal analysis, working background. तो ये जो क्वेश्चन है वो बेसिकली, अ, देखेंगे तो ये या तो Paper 1 में रख सकते हैं हम इसको, या यूनिट थर्ड में भी रख सकते हैं। तो जहाँ तक है ये थोड़ा अलग तरह का क्वेश्चन आया था, तो इसका जो आंसर होगा वो होगा मींस एंड एनालिसिस, यानी कि चीजें कहाँ आ रही हैं, अंत में आ रही हैं, तो अंत में जाके हम क्या कर रहे हैं कि अंत में जाके उसका एनालिसिस कर रहे हैं। तो राइट आंसर होगा इसका मींस एंड एनालिसिस। तो मींस एंड एनालिसिस क्या होता है इसको थोड़ा सा जान लें, क्योंकि बिल्कुल नया टॉपिक है, लोगों ने बिल्कुल गलत आंसर बताया था। Means end analysis, compare your current state with the goal and choose an action to bring. End analysis में हम क्या करते हैं कि साधन का विश्लेषण करते हैं, जिसमें हम अपनी कंपेयर करते हैं, तुलना करते हैं। किसकी तुलना की जाती है यहाँ पे? करंट सिचुएशन की, और जो आपने गोल चूज किया है आप उस गोल के कितने पास हैं, इस तरह की जो एनालिसिस है उसको हम मींस एंड एनालिसिस कहते हैं। न-, या यहाँ पर हम क्या करते हैं, इसमें किस तरीके का मेथड लगाया जाता है, इसमें हम प्रॉब्लम के ब्रेक कर लेते हैं छोटे-छोटे ग्रुप में और फिर उसके ऊपर काम करते हैं। तो इसमें हम मेथड्स जो है अलग-अलग तरीके से ह्यूरिस्टिक मेथड के द्वारा अलग-अलग तरीके के टेबल, प्रॉब्लम, गोल्स को छांट कर यहाँ पर एक सॉल्यूशन निकाल के इस पे काम करते हैं। क्लियर? अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन अगेन आपका असर्शन और रीजनिंग से है। अब इसमें फिर से हमें क्या देखना है, हमें ये देखना होगा क्या यह दोनों सही है, पहला ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन है क्या यह इसका सही कारण भी है। क्वेश्चन ये है कि psychomotor domain of learning help the children to acquire skill on certain aspect to create something by their own. इसका रीजन बताया गया है क्योंकि साइकोमोटर डोमेन जो होता है वो लर्निंग के लिए is very much linked with cognitive and affective domain, and it is help the children to understand the concept and to develop a right attitude for working on that concept for developing skill. तो सीखने का जो साइकोमोटर डोमेन है वो कुछ पहलुओं पर कौशल हासिल करने में मदद करता है ताकि बच्चे कुछ बन सके। कारण इसका क्या है? इसका कारण है सीखने का जो साइकोमोटर डोमेन है वो संज्ञानात्मक और भावनात्मक डोमेन से बहुत हद तक जुड़ा हुआ है, क्योंकि यह बच्चों को अवधारणा को समझने और कौशल विकसित करने के लिए सही दृष्टिकोण को विकसित करने में मदद करता है। इस तरह के क्वेश्चन जो लोग नहीं कर पाते हैं वो लोग क्या करा करिए कि आप पहले रीजन पढ़िए, आप लोग क्या करिए पहले रीजन पढ़िए उसके बाद इसको पढ़िए। तो अगर इसमें और इसमें कोई लिंक है, यानी कि जो बात यहाँ कही गई है वही बात यहाँ पे कही गई है, तो ये सही एक्सप्लेनेशन होता है। लेकिन being a student of education subject और एनी अदर सब्जेक्ट, आपको ये तो जानना पड़ेगा कि ये दोनों बातें सही हैं या नहीं है। मतलब आपको psychomotor domain, affective domain, cognitive domain के बारे में पता होगा तभी आप इसको कर पाएंगे। तो इसका आंसर क्या होना चाहिए? दोनों में एक ही बात की जा रही है, इसका आंसर क्या होना चाहिए? आपको बिल्कुल पता है, सही आंसर भी दे रहे हैं कि इसका जो आंसर है वो ए होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर हम जो बात कर रहे हैं वो कथन में कारण को सिद्ध किया जा रहा है। अगला क्वेश्चन है, अब देखिए ये जो सिद्धांत है ये तो एकदम क्वेश्चन बहुत आसान है, लेकिन पूछने का जो तरीका है वो बहुत ही डिफिकल्ट बना दिया। This theory of intelligence, intelligence की एक थ्योरी है जिसमें वो ये पूछ रहा है, consist of one factor a found of intellectual competency which is universal for all activities and individual. यानी कि एक तत्व है जो सारे काम करता है। स्पीयरमैन ने बताया था कि एक तत्व नहीं होता है, दो तत्व होते हैं, एक होता है जनरल फैक्टर, एक होता है स्पेशल फैक्टर। किसी ने बताया था नहीं तीन तत्व होते हैं, किसी ने बताया था नहीं बहुत सारे तत्व होते हैं। तो अलग-अलग लोगों ने अलग-अलग, एक क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि एक ही फैक्टर है जो हमारे सारे कामों को करता है, तो इस सिद्धांत को हम कौन सा सिद्धांत मानेंगे? इनार्किक, मोनार्किक, सैंपलिंग थ्योरी या हियार्किक थ्योरी? तो हियार्किक तो नहीं है, सैंपलिंग भी नहीं है, तो अनार्किक होगा या मोनार्किक होगा? तो राइट आंसर क्या होगा? बी, ए। एनार्किक नहीं होता है, कोई भी एनार्किक थ्योरी नहीं होती है, ठीक है। मोनार्किक होता है, राजशाही सिद्धांत, क्योंकि ये सबसे पुराना है। मोनार्किक जो थ्योरी होती है, मोनार्किक थ्योरी का मतलब कैसी है? जो सबसे पुरानी है। जैसे The monarchic theory of unifactor, इसी को हम यूनिफैक्टर थ्योरी कहते हैं, इसी को हम वन फैक्टर थ्योरी कहते हैं, जो बिने ने दी थी, आपको याद होगा। It hold that intelligence compromise one factor only, a fund of intellectual competency. It seemed to be universal to all the activity of the individual. तो unifactor theory, one factor theory, monarchic theory, इसके कई सारे नाम हैं, लेकिन इस सिद्धांत का यही मानना है कि हमारी बुद्धि में कोई एक तत्व ऐसा होता है जो हमारे सारे कामों को करता है। ठीक है, तो यहाँ पर थ्योरी जो है वो कई सारी हैं। पहली थ्योरी है यहाँ पर यूनिफैक्टर, जिसको मोनार्किक थ्योरी भी कहते हैं। थॉर्नडाइक ने दी थी मल्टी फैक्टर, ग्रुप फैक्टर थर्स्टन ने दी थी, और इलेक्टिव थ्योरी जो थी वो आपकी स्पीयरमैन ने दी थी, और उन्होंने बताया था कि दो फैक्टर होते हैं, जनरल फैक्टर और आपका स्पेशल फैक्टर। अगर हम यहाँ पे बात करें मीनिंग ऑफ इंटेलिजेंस, तो जनरल एबिलिटी है जिसके द्वारा हम अपने आप को एडजस्ट करते हैं, एक एबिलिटी है जिसके द्वारा हम चीजों को याद करते हैं, एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग कर सकते हैं, प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। इंटेलिजेंस के टाइप्स की बात करें तो बहुत सारे प्रकार हैं, जैसे एब्स्ट्रैक्ट इंटेलिजेंस, कॉन्क्रीट इंटेलिजेंस और सोशल इंटेलिजेंस। आपके सिलेबस में जो ये ये सोशल इंटेलिजेंस वाला टॉपिक है ये बहुत ज़्यादा आया है और इस बार इस पे बहुत ज़्यादा फोकस भी किया गया है न्यू सिलेबस में, तो इसको आप जरूर याद रखें। क्लासेस डेली जो है राहुल, अब वो आपकी नौ बजे ही होगी, ठीक है। मैंने टाइम थोड़ा चेंज किया है, पाँच बजे वाली क्लास डेली छूट रही है इसलिए। अगला क्वेश्चन है, which of the following is not aspect of four P model of creativity by Reynolds. तो यहाँ पर रचनात्मकता का जो फोर पी मॉडल है उसका एक पहलू क्या नहीं है? पर्सन, पियर्स, प्रोसेस और प्रेस। तो ये तो देखने से ही पता चल रहा है कि क्या नहीं होगा। तो इसका आंसर क्या है? पियर्स इसका जो है वो पहलू नहीं है। तो रोड्स द्वारा एक मॉडल तैयार किया गया था, ठीक है, रोड्स द्वारा, मुझे पता था आप लोग इसका आंसर प्रेस ही बताओगे, ठीक है, प्रेस नहीं है भाई, प्रेस तो उसमें शामिल है। तो इसमें क्या क्या है? फोर पी और चार पी, वो कौन कौन सी चार पी है? एक है आपका एक पर्सन, एक है आपका प्रोसेस, एक है आपका प्रोसेस, एक है आपका प्रोडक्ट और एक है आपका प्रेस। तो रोड्स ने बताया कि क्रिएटिविटी को हम चार हिस्सों में बांट सकते हैं कि कौन सा व्यक्ति रचनात्मक है और कौन सा व्यक्ति रचनात्मक नहीं है। इसको हम व्यक्ति, प्रक्रिया, उत्पाद और प्रेस, इन चार पार्ट में बांट सकते हैं। तो इस तरह से ये रॉबर्ट रोड्स का फोर पी मॉडल है, ठीक है। इसको थोड़ा सा और अच्छे से देख लेते हैं। क्रिएटिविटी चार चीजों से मिलकर बनी है, press, product, person and process. तो प्रेस का मतलब क्या है यहाँ पर? प्रेस का मतलब है relationship between human being and environment.
कौन सी जो फोर्स है, कौन सी जो ताकतें हैं जो हमारे ऊपर अप्लाई होती हैं, तो इसको बोलते हैं हम प्रेस, यानी कि हमारा रिलेशनशिप वातावरण के साथ कैसा है, इसका मतलब है प्रेस। प्रोसेस का मतलब कैसा है कि हम पेंटिंग करना, कौन कौन सी क्रिएटिविटी है, कविता लिखना या फैब्रिक पे काम करना, स्टोन पे काम करना, ये सारी चीजें, ठीक है। और पर्सन का मतलब पर्सनैलिटी हो गया, इंटेलिजेंस हो गया आपका, एटीट्यूड हो गया, सेल्फ कंसेप्ट हो गया। प्रोडक्ट का मतलब क्या है, मोटिवेशन। तो ये जो सारी चीजें हैं वो आपकी press, product, person and process से मिली हुई हैं। अगला क्वेश्चन है कि ये देखिए, जबकि ये वाला which of the following can not be associate with discipline, इनमें से कौन सा अनुशासन से संबंधित नहीं हो सकता है? तो प्राधिकरण, सजा, इनाम और बाल केंद्रितता, यानी कि अथॉरिटी, पनिशमेंट, रिवॉर्ड और child centredness, which one is not, can not be associated with discipline. जल्दी से इसका आंसर करें, इनमें से कौन सा अनुशासन के साथ संबंधित नहीं हो सकता है? क्वेश्चन नंबर 81, 2, सजा। ये जो तीनों शब्द हैं ना, ये डिसिप्लिन से रिलेटेड हैं। आप अच्छा डिसिप्लिन बनाओगे तो आपको रिवॉर्ड देंगे, आप अच्छे से अनुशासन में रहेंगे तो आपको इनाम मिलेगा, यानी कि रिवॉर्ड, पुरस्कार। अगर आप डिसिप्लिन में नहीं रहोगे तो आपको सजा मिलेगी, पनिशमेंट, ठीक है, सजा। और ये सब कौन करता है? एक अथॉरिटी करती है। जैसे मैं हूं तो मैं आपको सजा भी दे सकती हूं और मैं आपको रिवॉर्ड भी दे सकती हूं। तो यहाँ पर जो आपका डिसिप्लिन है वो डिसिप्लिन आपका दो चीजों से हो सकता, तीन चीजों में, अथॉरिटी, पनिशमेंट और रिवॉर्ड आ सकता है। चाइल्ड सेंटर्डनेस कभी भी डिसिप्लिन में नहीं आएगी, यानी कि जो बाल केंद्रित, अ, शिक्षा होती है वो डिसिप्लिन में नहीं आती है। ओके, तो <clears throat> स्टूडेंट जो मॉडल होता है, छोड़ो इसको, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। Creative emphasis more on testing of, जो आदमी क्रिएटिव होगा वो किस पे ज्यादा जोर देगा? सिमिलर थिंकिंग पे, प्रोग्रेसिव थिंकिंग पे, कन्वर्स थिंकिंग पे, डाइवर्स थिंकिंग पे।
तो समान तो नहीं हो सकता है, अगर कोई व्यक्ति एक समान सोचता है तो वो कभी भी क्रिएटिव नहीं हो सकता है, ठीक है। अब बचा आपका कन्वर्जेंट एंड डाइवर्जेंट, ठीक है, इन दोनों के मीनिंग हमें पता होने चाहिए। जब डाइवर्जेंट का मतलब समझना, हम जैसे कहीं जा रहे हैं, अब मैं इसको आपको बहुत आसान तरीके से समझा दे रही हूँ कि कन्वर्जेंट और डाइवर्जेंट क्या होता है। अपसारी और अभिसारी इसको हिंदी में बोलते हैं। हम एक रास्ते पे जा रहे हैं, ठीक है, और ये रास्ता डाइवर्ट हो रहा है। डाइवर्ट का मतलब कई सारे इसके अंदर से जो रास्ते हैं वो बन रहे हैं, यानी कि रास्ता क्या हो गया, डाइवर्ट हो गया। तो इसी को बोलते हैं हम डाइवर्स थिंकिंग। यानी कि कोई व्यक्ति अलग-अलग तरीके से अगर सोच सकता है तो वो कैसी थिंकिंग कहलाएगी, डाइवर्जेंट, यानी कि <coughs> अपसारी। अब देखिए यही रास्ता आगे चल के क्या होता है, किसी एक रास्ते पर फिर से ये आपस में जुड़ जाते हैं, यानी कि ये क्या हो गया, मर्ज हो गया। ये क्या हो गया, आपस में ये रास्ते कैसे हो गए, मर्ज हो गए। तो ये जो हुआ यानी कि सब एक पर आ गए, इसी को बोलते हैं हम कन्वर्जेंट। <coughs> तो क्या आंसर होगा, कौन ज्यादा क्रिएटिव होगा? प्रोग्रेसिव आदमी कैसा होता है ये भी जान लो। प्रगतिशील सोच कैसी होती है, जो हमेशा आगे की सोचे, जो व्यक्ति हमेशा आगे की सोचे, हमेशा फायदे की बात सोचे, हमेशा प्रोग्रेस करने का सोचे। यानी कि अगर कोई व्यक्ति यहाँ खड़ा है और यहाँ से वो यहाँ जाने की सोच रहा है, यहाँ खड़ा है तो यहाँ से यहाँ जाने की, <coughs> यानी कि हमेशा प्रोग्रेसिव, हमेशा आगे बढ़ने के बारे में क्वेश्चन पूछ रहा है। क्रिएटिव आदमी कि जो आदमी बहुत ज्यादा रचनात्मक है, तो रचनात्मकता का मतलब नहीं पता है अगर आप गलत आंसर बता रहे हैं। और इस एग्जाम्पल के बाद तो बिल्कुल बता देना चाहिए जो मैंने अभी आपको एग्जाम्पल दिया है। तो फिर क्या हो गया, आंसर क्या होना चाहिए, यानी कि अभिसारी, यानी कि जो व्यक्ति अलग-अलग दिशाओं में, अलग-अलग डायरेक्शन में सोच सकता है, सॉरी, तो वो क्या होगा, डाइवर्जेंट थिंकिंग, अपसारी, या इसको ऐसे भी कह सकते हैं भिन्न भिन्न, भिन्न भिन्न तरीके से सोचना। क्लियर हो गया ये टॉपिक? आप कभी भूलोगे तो नहीं। अभिसारी क्या है, अपसारी क्या है, इसका डेफिनेशन देख लेते हैं थोड़ी सी।
Diverse thinking is a thought process used to generate creative ideas by exploring many possible solution. यानी कि हम ज्यादा से ज्यादा क्या सॉल्यूशन हो सकते हैं किसी एक प्रॉब्लम के, इस तरह के फ्री फ्लोइंग, नॉन लीनियर, यानी नॉन लीनियर यानी कि एक रेखा नहीं है, यहाँ पे कई सारी रेखाएँ हैं, ठीक है। ये कैसा है, फ्री, यानी कि फ्री फ्लोइंग है, किसी भी डायरेक्शन में आप सोच सकते हैं। तो इस तरह के सोचने को हम अपसारी चिंतन या डाइवर्स थिंकिंग बोलते हैं और ये बहुत इंपॉर्टेंट होती है। जो लोग क्रिएटिव होते हैं उन लोगों के अंदर ये ज्यादा होती है, ठीक है। अब थिंकिंग का जो मॉडल है वो दो मॉडल होते हैं थिंकिंग के। एक मॉडल होता है जिसको हम डाइवर्जेंट बोलते हैं और एक मॉडल होता है जिसको हम कन्वर्जेंट बोलते हैं। अब देखो इसका जो निशान लगाया है वो बाहर की तरह लगाया है, तो ऐसे व्यक्ति को हम क्रिएटिव कहते हैं, इसको हम हॉरिजॉन्टल थिंकिंग भी कहते हैं, इसी को हम ब्रेन स्ट्रॉमिंग भी कहते हैं, ठीक है। इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम क्रिटिकल वर्सेस वर्टि, इसको क्रिटिकल या वर्टिकल थिंकिंग कहते हैं, इसको हम एनालिटिकल या लीनियर थिंकिंग भी कह सकते हैं। अब इसमें देखिए क्या होता है, <clears throat> ये अंदर से बाहर की तरफ जा रही है और ये क्या है, बाहर से फैक्ट जो है वो हमारे दिमाग में आ रहे हैं। तो बाहर से कोई फैक्ट हमारे दिमाग में आएगा, हम उस पर एनालिसिस करेंगे, तो इसलिए हम इसको क्रिटिकल बोलते हैं। इसमें हम गहन चिंतन करते हैं, गहन चिंतन में डूब जाएँगे। इसमें क्या है, हमारे पास कोई प्रॉब्लम आएगी, उस प्रॉब्लम की हम बहुत सारे आइडियाज पे बात करेंगे। तो अब याद हो गया, ब्रेन स्टॉर्मिंग कह लो, क्रिएटिव कह लो, हॉरिजॉन्टल कह लो, ठीक है। इसको आप वर्टिकल कह लीजिए, एक रेखा में कह लीजिए, एनालिटिकल कह लीजिए, लीनियर कह लीजिए, ठीक है। इतने सारे इसके नाम होते हैं, ये मॉडल से याद बना रहेगा। <clears throat> अगला क्वेश्चन देखिए, according to Thurstone the primary factor in intelligence is. Thurstone के अनुसार बुद्धि का प्राथमिक कारक क्या है? तो गाइज ये जो क्वेश्चन है वो गलत था, ठीक है, गलत था, ड्रॉप हुआ। और क्यों ड्रॉप हुआ? क्योंकि इसके जो आंसर हैं वो सही नहीं है, इसलिए इस क्वेश्चन को यूजीसी ने ड्रॉप कर दिया। अब आपके मन में ये आएगा कि यहाँ पर थर्स्टन ने क्या किया था, इंटेलिजेंस की जो थ्योरी दी थी वो 1930 में दी थी, ठीक है। और इनकी थ्योरी को हम ग्रुप फैक्टर थ्योरी कहते हैं। इस ग्रुप फैक्टर थ्योरी या समूह कारक सिद्धांत में इन्होंने कुछ प्राइमरी फैक्टर बताए थे। वो प्राइमरी फैक्टर कौन-कौन से हैं? Verbal, perceptual, inductive, number, rote memory, deductive reasoning, word fluency और विजुअलाइजेशन। तो ये प्राइमरी फैक्टर जो थे वो थर्स्टन के द्वारा ग्रुप फैक्टर थ्योरी के अंदर 1930 में बताए गए थे। क्लियर?
तो ये हो गया थर्स्टन की ग्रुप फैक्टर थ्योरी। इनका ये मानना था कि ह्यूमन की जो थ्योरी है उसके अलग-अलग क्या बने हुए हैं, इंटेलिजेंस के ग्रुप बने हुए हैं, और वो जो ग्रुप हैं वो किस, जब भी हमारे सामने कोई प्रॉब्लम आती है तो उस ग्रुप के ऊपर हमारे वो सारे फैक्टर काम करते हैं। तो इस तरीके से ये जो Thurstone believe intelligence not a single entity, intelligence कोई एक नहीं है, इंटेलिजेंस क्या है, एक ग्रुप में होती है जो अलग-अलग समूहों में बटी होती है। ठीक है, इस तरीके से इन्होंने शुरुआत में सेवन, स्टार्टिंग में सेवन फैक्टर को बताया था, जो आपके सेवन प्राइमरी फैक्टर के रूप में जाने जाते हैं, और ये आपके सेवन प्राइमरी फैक्टर हैं। अगली आती है यूनिट फोर। मैं यूनिट फोर भी आज डिस्कस कर रही हूँ। यूनिट फोर है professional norm of teacher education are developed by. तो शिक्षक शिक्षा के व्यावसायिक मापदंड किसके द्वारा विकसित किए जाते हैं? NCTE, IGNOU, UGC, NCERT. Teacher education के नॉर्म्स कौन डिसाइड करता है? <clears throat> एनसीटीई एकदम। तो एनसीटीई क्या है? एक वैधानिक निकाय के रूप में राष्ट्रीय शिक्षा परिषद सत्रह अगस्त उन्नीस सौ पचानवे को, ये उन्नीस सौ तिरानवे को एक्ट के द्वारा अस्तित्व में आई थी। तो the National Council for Teacher Education as a statutory body come into existence in 1993 on the seventeenth August 1995। ठीक है, तो पहले ये वैधानिक निकाय थी, बाद में ये, पहले ये सॉरी एक एडवाइजरी बॉडी थी और बाद में जाके ये स्टैचुरी बॉडी में कन्वर्ट हो गई थी। <clears throat> अगला क्वेश्चन है, apex body is regulation integrated teacher education programme in the country. तो हमारे देश में कौन सा शीर्ष निकाय एकीकृत शिक्षक शिक्षा कार्यक्रम को विनियमन कर रहा है? एनसीईआरटी, एनसीटीई, नीपा और यूजीसी, इनमें से कौन रेगुलेट कर रहा है टीचर एजुकेशन को? रेगुलेशन की बात कर रही हूं मैं, जल्दी जल्दी सही आंसर बताइए। Question number 68, statutory body means, statutory body का मतलब होता है स्टेटस मिल गया, और स्टेटस मिलता है लॉ के द्वारा। ठीक है, जब बाय द लॉ किसी भी संस्थान को एक्ट के द्वारा, लॉ के द्वारा लेके आया जाता है तो उसको हम बोलते हैं स्टैचुरी बॉडी। ठीक है, कुछ कैसी संस्थाएँ होती हैं जो पहले से हैं, जैसे उनको बोलते हैं कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी, संवैधानिक संस्थाएँ जो संविधान में लिखी हुई थी, जैसे लोक सेवा आयोग, UPSC, union public service commission का संविधान जब था तभी से संविधान में इसको लिखा गया था, इसको, इसको उसको बोलते हैं कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी। ठीक है, और जो बाद में एक्ट के द्वारा एस्टेब्लिश की गई है उनको स्टैचुरी बॉडी बोलते हैं, क्योंकि उनको दर्जा मिला है। क्या मिला है? दर्जा, स्टेटस। ठीक है, इसका आंसर क्या होगा? थर्ड, नेपा, एनसीटीई होगा भाई। टीचर एजुकेशन की बात हो रही है तो टीचर एजुकेशन में एनसीटीई है, याद रखना है, यूजीसी नहीं है, यूजीसी थोड़ी ना है। तो एनसीटीई स्टैचुरी बॉडी है जो पूरे देश में शिक्षक शिक्षा के नियोजित और समृद्ध विकास प्राप्त करने के लिए काम करती है, जिसका काम है रेगुलेशन और प्रॉपर मेंटेनेंस। और इसको स्टेटस कब मिला था? 1993 में कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस मिला था इसको 1993 में, और 1973 में ये एस्टेब्लिश हो गई थी और तब ये भारत सरकार में स्टेच, आपकी एडवाइजरी बॉडी के रूप में काम कर रही थी। अगला क्वेश्चन देखिए, which policy suggest to confirm autonomous status to SCERT, NCT and set up state board of teacher education? तो भारत में किस नीति में ये कहा गया था कि इन सभी को स्वायत्तता का दर्जा दिया जाना चाहिए? Programme of action, national policy on education, national policy 2020, national commission on teachers 1983। इसका आंसर होगा प्रोग्राम ऑफ एक्शन एनपी 1986। इसका आंसर होगा 1। तो राष्ट्रीय शिक्षक नीति के तहत प्रोग्राम ऑफ एक्शन जो आया था उसमें ये बात कही गई थी कि इन सभी को यहाँ पर स्टेटस दिया जाना चाहिए, जिससे टीचर एजुकेशन का जो स्टेटस है उसमें इम्प्रूवमेंट आएगा। इसका राइट आंसर होगा ए। अगला question, virtual university for small क्वेश्चन ये है, the virtual university of for small states of Commonwealth in 2000 was initiated by. तो कॉमनवेल्थ के छोटे जो लोग नहीं होगा, यहाँ पे थोड़ा गलत हो गया है, छोटे जो राज्य हैं या छोटे जो देश हैं उनके लिए वर्चुअल यूनिवर्सिटी की शुरुआत किसके द्वारा की गई थी? ये तो कॉमनवेल्थ ऑफ लर्निंग के द्वारा की गई थी। अब कॉमनवेल्थ ऑफ लर्निंग क्या है, वर्चुअल यूनिवर्सिटीज क्या होते हैं, ये सब मैंने आपको यहाँ पे लिखा था कि virtual university is a network of small countries committed to the collaborative development of free content resources for use in an educational context. तो यहाँ पर ये जो सारी बातें थी वो वर्चुअल यूनिवर्सिटी में कही गई थी और ये जो था आईसीटी को लेके आगे काम करने की बात इसमें की गई थी। <clears throat> अगला क्वेश्चन है, given are two statement, ethical leadership is not relevant in education as ethical standard are not applicable to administrative roles. ये जो क्वेश्चन है ये आपका यूनिट 4 का नहीं, यूनिट 9 का क्वेश्चन है, तो इसको मैं हटा रही हूँ अभी। इसके बाद आती है आपकी यूनिट 5। यूनिट 5 को कल मैं डिस्कस करूँगी आपके साथ। यूनिट 5 और यूनिट 6 के क्वेश्चंस को कल डिस्कस करूँगी यूनिट 2 के, और हाफ एन आवर का सेशन रहेगा जिसमें हम एक दिन में 2 यूनिट को कवर करेंगे। ठीक है, तो इस तरीके से 2023 से लेके 2019 तक के पेपर को मैं आपको डिटेल में यूनिट वाइज दे भी दूँगी और एक्सप्लेन भी कर दूँगी। ठीक है, तो चलिए, okay, bye bye, take care, all the best. Please video को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें जो लोग न्यू हैं, ताकि आपको कंटिन्यूस वीडियोस मिलते रहें। आई होप कि ये सेशन आपको बहुत अच्छा लगा होगा और भी इसको अच्छा बनाएँगे और ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा बनाने की कोशिश करेंगे। Good night, take care, all the best. Thank you Neetu and thank you everyone, thank you Anjali, thank you Anil, thank you Anam. जी मैं चेतना आपको पीडीएफ कल के बाद प्रोवाइड कर दूँगी, क्योंकि एक बार ये हो जाए सारा ना, एक्सप्लेन कर दूँ, उसके बाद मैं आपको पीडीएफ दे दूँगी, पूरा पीडीएफ एक साथ दे दूँगी। ऐसे क्या होगा ना, छोटा-छोटा पीडीएफ दूँगी तो इधर से उधर हो जाएगा, मैं पूरा पीडीएफ एक साथ ही आपको दे दूँगी। ठीक है, तो उसे आपको रखने में आसानी होगी। तब तक आप अभी क्लास कर लो, 2-3 दिन में जैसे ही यूनिट खत्म हो जाएगी वैसे ही आपको मैं दे दूँगी। ठीक है, चलिए guys, okay, bye bye, take care.